Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर क्लास स्टार्ट करने वाले हैं हम शिक्षा शास्त्र की और KVS NVS all TET examination, चाहे वो टीजीटी पीजीटी किसी भी प्रकार के हो, जिन भी परीक्षाओं में अगर आपका शिक्षा शास्त्र पूछा जाता है तो आइए कुछ महत्वपूर्ण बिंदु आज यहाँ पर टॉपिक हम उठाएँगे। NEP 2020 से आए हुए कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन एंड कंसेप्ट देखेंगे, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 के बारे में जानेंगे। तो NEP 2020 के बारे में जो महत्वपूर्ण हम कंसेप्ट डिस्कस करने वाले हैं, ओके, तो आइए शुरुआत करते हैं। देखिए, सबसे पहले ही है एनईपी की जो योजना है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 है, इसके कितने स्तंभ हैं, इसके कितने पिलर्स हैं। तो इसमें देखिए इसके पाँच स्तंभ हैं या इसके पाँच पिलर्स माने गए हैं। उन पिलर्स के बारे में हम बात करते हैं। सबसे पहले एक्सेस। एनईपी के अनुसार जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति कहती है कि एजुकेशन हो बहुत आराम से सबके लिए एक्सेस हो, अवेलेबल हो, मतलब इसकी पहुंच जो हो सबके लिए बहुत आसान हो, ठीक है ना। तो एक्सेस की बात की गई है कि एजुकेशन सबके लिए इक्वली एक्सेस हो, ओके। देन इसके बाद यहाँ पर बात की गई है इक्वालिटी, यानी कि सम, समता की बात की गई है। समता को इंग्लिश में बोलते हैं इक्वालिटी, ओके। इक्वालिटी की बात की गई है कि इक्विटी बोलेंगे, मतलब कि सभी के लिए बात की। इक्विटी मतलब equity for all, equity for all, equality कह लीजिए या थोड़ा सा इक्विटी ही कहेंगे इसको, ओके। मीनिंग ऑलमोस्ट वही निकलता है, ओके। सो इक्विटी। देन इसके बाद तीसरी जो पॉइंट, पहला स्तंभ हो गया एक्सेस, दूसरा हो गई है क्या समता, तीसरा जो स्तंभ है वो है क्वालिटी। तीसरा स्तंभ है क्वालिटी, मतलब कि गुणवत्ता पर बहुत ध्यान दिया जाएगा, ओके। पहले फिर क्या है गुणवत्ता। पहले तो पहली चीज़ क्या कही है, एक्सेस मतलब कि पहुंच होनी चाहिए। देन इसके बाद education for equal, equal education, equal type of education, सबके लिए समान शिक्षा, ओके, समान शिक्षा मतलब शिक्षा में किसी प्रकार का भेदभाव नहीं होना चाहिए। देन इसके बाद क्वालिटी एजुकेशन, ओके, एंड फिर इसके बाद है अफोर्डेबिलिटी, ओके, फिर इसके बाद है क्या अफोर्डेबिलिटी यानी कि वहनीयता, अफोर्डेबल शिक्षा होनी चाहिए सबके लिए, अफोर्डेबिलिटी, ओके, जिसको हम बोलते हैं वहनीयता, ओके, अफोर्डेबिलिटी होनी चाहिए। तो अफोर्डेबिलिटी में देखिए ये कहाँ से कहाँ तक है, ये प्रोग्राम तीन वर्ष से लेकर के शिक्षा का जो ड्राफ्ट बनाया गया है तीन वर्ष से लेकर के अठारह वर्ष तक में इसको प्लान किया गया है। एंड द लास्ट पॉइंट है इसकी अकाउंटेबिलिटी यानी कि जवाबदेही, अकाउंटेबिलिटी, टिबिलिटी, अकाउंटेबिलिटी का मतलब है क्या, जवाबदेही, ओके। तो ये इतनी सारी बातें इस प्रोग्राम में, इस एनईपी के 2022 के मसौदे में शामिल की गई हैं और इस, इस शिक्षा योजना को पांच पिलर्स में बांटा गया है, जिसमें एक बार फिर से बता देता हूं, एक्सेस यानी कि पहुंच, इक्विटी मतलब कि समता, समानता, क्वालिटी यानी कि गुणवत्ता, अफोर्डेबिलिटी यानी कि वहनीयता, और फिर अकाउंटेबिलिटी यानी कि जवाबदेही, ओके। अब नेक्स्ट देखिए अगले की बात करते हैं।
NEP के बारे में मैं आपको बता दूं कि NEP केवल किताबी कीड़ा होने के बारे में बात नहीं करती है। NEP जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 है, 2020 में जो आया था इसका ड्राफ्ट, ये जो है <clears throat> ये जो है ये आपको बोलती है, इसका रिपोर्ट कार्ड जो है वो इसके रिपोर्ट कार्ड में 360 डिग्री, ओके, 360 डिग्री रिपोर्ट कार्ड देने की बात करती है। मतलब इसका जो रिपोर्ट कार्ड आएगा at the end of session वो एक आयामी नहीं है, ये बहुआयामी है। ओके, ये जो शिक्षा व्यवस्था है ये कैसी है? बहुआयामी, मतलब किसी एक एंगल को लेकर के स्टूडेंट के डिस्कस नहीं किया जाएगा, इसमें स्टूडेंट के सभी एरियाज पर डिस्कशन किया जाएगा, तभी एजुकेशन का जो अपनी राष्ट्रीय शिक्षा नीति बीस दो हज़ार बीस है तभी इसका सार्थक होगी, जब इसमें बच्चे के सभी बिंदुओं पर ध्यान दिया जाएगा। ठीक है, अब बात करते हैं NEP के चरणों की। अगला बात करते हैं कि NEP की जो योजना है उसको चरणों में किस तरीके से चरणबद्ध किया गया है। तो इसके चरण बात करते हैं तो देखिए इसमें जो है पाँच प्लस तीन प्लस तीन प्लस चार, इसको याद रख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। Five plus three plus three plus four, और इसमें जो स्टार्टिंग एज है फाइव ईयर की, मतलब जो पाँच ईयर की योजना है वो स्टार्ट कितने एज से होगी? वो स्टार्ट होगी तीन वर्ष से। कितने से स्टार्ट होगी? तीन वर्ष से, जिसको मतलब एक तरीके से मैं आपको बता दूं, एक इसको नर्सरी कहते थे, जिसको कि केंद्रीय विद्यालयों में बोला जाता है बाल वाटिका। ओके, बाल वाटिका। फिर इसके बाद एलकेजी होता था, एलकेजी को बाल वाटिका एक बोल देते हैं। ओके, फिर यूकेजी होता था, यूकेजी को बाल वाटिका दो बोल देते हैं। Then इसके बाद कक्षा एक और एक कक्षा दो। ये देखिए, तो ये जो पहला इसका चरण है, प्रथम चरण में पाँच वर्ष दिए जाएंगे। ओके, तो बच्चा तीन वर्ष से होकर के जाएगा और फिर इसके बाद पाँच वर्ष में बच्चा जो है पाँच वर्ष में कक्षा दो तक पहुंच जाएगा। ओके, तो पाँच या छः वर्ष में बच्चा जो है कक्षा दो तक ये आपके पास में कंप्लीट कर देगा। एक मिनट देख लेते हैं, तो ये तीन चार और ये पाँच छः सात, नहीं नहीं मैंने गलत कह दिया, पाँच वर्ष में नहीं, सात वर्ष तक बच्चा जब सात वर्ष की उम्र में पहुंचेगा तो बच्चा कक्षा दो तक कंप्लीट कर लेगा। Then उसके बाद में देखिए अगला चरण जो शुरू होता है, मैंने योजना क्या बताई, पाँच प्लस तीन प्लस तीन प्लस कितना, चार। ओके, तो अगली मैंने योजना क्या बताई, अब तो देख लिया आपने कहाँ से, नर्सरी यानी बाल वाटिका से लेके कक्षा दो तक की योजना। फिर इसके बाद आती कक्षा पाँच प्लस तीन है ना, तो पाँच प्लस तीन में आपने देखी कहाँ तक, कक्षा दो तक की। अब कक्षा दो तक के बाद कक्षा तीन, कक्षा चार और कक्षा पाँच, ये अगली थ्री की स्कीम में रखी गई है। ओके, फिर इसके बाद छः और कक्षा सात और कक्षा आठ, ये अगली तीन की स्कीम में रखी गई है। और नौ और दस और ग्यारह बारह, मतलब नाइन टेंथ एलेवेंथ और ट्वेल्थ, ये जो हैं ये आपके अंतिम चरण में आते हैं। NEP 2020 के अंतिम चरण में आती हैं कक्षा नौ दस ग्यारह बारह। तो जो पहला चरण कहलाता है उसको क्या बोलते हैं, उसको बुनियादी शिक्षा बोलते हैं। ओके, तो ये पाँच वर्ष की शिक्षा होती है, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं बुनियादी शिक्षा। चलिए, तो बुनियादी शिक्षा हो गई है। अब देखिए, अब हम बात करते हैं कि केंद्रीय विद्यालय के स्कूल्स में कौन सा प्लान बनाया जाता है। देखिए, ये प्लान की बात कर लेते हैं। तो देखिए, <clears throat> जब आपका अप्रैल में सत्र प्रारंभ होता है, <clears throat> अप्रैल में सत्र प्रारंभ होता है तो उसके तीन महीने पहले, एक सेकेंड रुकिए थोड़ा सा, <clears throat> यस, तो अप्रैल में जब विद्यालयों का सत्र प्रारंभ होता है तो उसके पहले जो तीन महीने पहले एक प्लान स्कूल में बना लिया जाता है केंद्रीय विद्यालयों में, उनको बोलते हैं स्कूल डेवलपमेंट प्लान, है ना। वैसे बनाया ही हर विद्यालय में जाता है, बट मैं केंद्रीय विद्यालय से थोड़ा सा मेरा टच ज़्यादा है, वहाँ मैंने पढ़ाया है। सो यहाँ पर जो होता है स्कूल डेवलपमेंट प्लान, जो नया सत्र के शुरू होने के तीन महीने पहले ही डेवलप कर लेते हैं, इसको बोलते हैं हम क्या, स्कूल डेवलपमेंट प्लान। ओके, इसे हम स्कूल डेवलपमेंट प्लान का नाम दिया करते हैं। चलिए अब बात करते हैं कि एक सवाल आता है कि केंद्रीय विद्यालय ज्वाइन करते ही आपको जो ट्रेनिंग दी जाती है उस ट्रेनिंग का नाम क्या होता है। देखिए, केंद्रीय विद्यालय ज्वाइन करते ही, केवीएस ज्वाइन करते ही आपकी दस दिन की एक ट्रेनिंग होती है और उसे बोलते हैं इंडक्शन ट्रेनिंग। क्या बोलते हैं उसे? इंडक्शन ट्रेनिंग, जिसमें आपको विभाग के सारे नियम बताए जाते हैं, विभाग के सारे रूल बताए जाते हैं। ओके, तो इसे आप वैसे बोलते हैं प्रेरण प्रशिक्षण। क्या बोलते हैं हिंदी में से बोलते हैं प्रेरण प्रशिक्षण। इसमें सारे पूरे विभाग से आपको जानकारी दी जाती है, सब चीज़ के बारे में बताया जाता है। चलिए ओके, चलिए और कुछ फंडामेंटल कंसेप्ट के बारे में बात कर लें तो अगला कंसेप्ट देखिए क्या है। अगला कंसेप्ट है कि विद्यालय के विकास में मतलब योगदान देना क्या होता है। मतलब यदि एक एक टॉपिक है, एक कारक है, उस कारक को मैं पढ़ देता हूं और उस कारक का उपयोग क्या है फिर आप बताएंगे। तो कारक ये है कि बाधाओं की पहचान और उन पर काबू पाना। अगर मैं बोलूं कि बाधाओं की पहचान, बाधाओं की पहचान और उन पर काबू पाना, उन पर काबू पाना, बाधाओं की पहचान और उन पर काबू पाना, ये एक जो टॉपिक है, बाधाओं की पहचान और उन पर काबू पाना, इसका कहाँ पर योगदान होता है? इसका कहाँ पर योगदान होता है? शिक्षण में होता है कि बच्चे के लिए होता है या अन्य ऑप्शंस भी बन करके आएंगे? तो याद रखिए, अगर कोई भी बाधा है, मतलब आप इसको मतलब बाधा आ गई, मतलब कोई भी बाधा, तो इससे क्या होता है? इससे विद्यालय का विकास होता है। तो ये कहाँ पर इसका योगदान होता है? विद्यालय के विकास में योगदान होता है, विद्यालय के विकास में योगदान होता है। मतलब आपको ऑप्शन ऐसा सेलेक्ट करना है जो सबसे ज़्यादा एरियाज को कवर करे। तो विद्यालय के विकास में बच्चों का विकास, शिक्षक का विकास, सबका विकास आ जाता है, तो विद्यालय के विकास में योगदान हुआ करता है। चलिए अगला टॉपिक एक और बताता हूँ। एक जो क्वेश्चन आता है इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में से, हम्म कि कक्षा में विषयों के वितरण के लिए, कक्षा में विषयों के वितरण के लिए जो तालिका बनाई जाती है उसको क्या बोलते हैं? कक्षा में विषयों के वितरण के लिए जो चार्ट, जो सूची सारणी बनाई जाती है उसको क्या बोलते हैं? देखिए, एक तो होता है आपका टीचर्स टाइम टेबल, वो टीचर्स के पास में रहता है, बट आप केवी में जाएंगे तो क्लास में भी टाइम टेबल लगा रहता है। ओके, तो इसे बोलते हैं क्या? इसे बोलते हैं कक्षा समय सारणी। ओके, तो इसे बोलते हैं क्या? क्लास टाइम टेबल। तो याद रखिएगा, इसे केवल क्लास, इसे केवल टाइम टेबल नहीं बोलते हैं, इसे हम क्या बोलते हैं? क्लास टाइम टेबल। <clears throat> इसे हम क्लास टाइम टेबल बोलते हैं। ठीक है, अगला देखिए, NEP के बारे में हम बात कर रहे हैं तो NEP में हम एक और चीज़ बता देते हैं। NEP के ड्राफ्ट में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसका नाम है NEP 2020 में, जिसका नाम है school industry partnership. School industry industry partnership. आपको पता है कि जो NEP 2020 है, ये एस अब जो व्यावसायिक परीक्षा को सपोर्ट कर रही है, मतलब जो वोकेशनल एजुकेशन है इसको सपोर्ट कर रही है, और साथ में साथ में प्रोफेशनल कोर्सेज भी कुछ लेकर के आ रहे हैं, इसमें प्रोफेशनल एजुकेशन भी रहेगा। तो ये क्या करेंगे, इसमें स्कूल इंडस्ट्री का पार्टनरशिप रहेगा, मतलब टीचर्स जो रहेंगे या तो किसी इंडस्ट्री में जा कर के प्रशिक्षण लेकर के आएंगे, या इंडस्ट्री के कुछ लोग आ करके क्या करेंगे, टीचर्स को अपना प्रशिक्षण देंगे, जिससे कि मतलब बच्चों को टीच इंडस्ट्री से रिलेटेड भी सही सही नॉलेज दी जा सके। तो इसमें याद रखिएगा कि NEP 2020 में स्कूल इंडस्ट्री पार्टनरशिप एक बहुत बड़ा पार्ट है। ओके, चलिए अगली बात करते हैं, पीटीए का फुल फॉर्म क्या है। देखिए, पीटीए एक एसोसिएशन बनाया गया है, इसका फुल फॉर्म क्या है, तो इसका नाम है parents teachers association. Okay, parents teachers association, ये किसी प्रकार के वित्तीय लाभ से मुक्त एसोसिएशन होता है, इसमें किसी प्रकार का पैसा वगैरह नहीं लिया जाता है। ओके, ये पेरेंट्स टीचर एसोसिएशन जो होता है वो क्या सलाह मशवरा करता है और विद्यालय के पूरे विकास करने के लिए, जो विद्यालय का विकास होता है उसके लिए भागीदार हुआ करता है। ठीक है, चलिए अगली बात करते हैं कि <clears throat> अगली बात करते हैं कि जो RTE 2009 था, RTE, okay, right to education 2009 है ना, जिसमें कि आपके 14 साल तक के बच्चों के निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिनियम आया था। तो RTE 2009 के तहत आपकी जो एजुकेशन प्रणाली थी वो कैसी हुआ करती थी? RTE 2009 के तहत एजुकेशन प्रणाली कैसे हुआ करती? Teacher centre, book centred, okay. <clears throat> तो इसमें देखिए कैसी प्रणाली हुआ करती थी, इसमें होती थी बाल केंद्रित शिक्षा। ओके, कैसी होती थी? बाल केंद्रित शिक्षा इसमें हुआ करती थी, मतलब कि चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं, इसमें भी चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन हुआ करता था। और इस प्रणाली में आपको मैं एक बात करूं कि एक मॉनिटरिंग होती थी जिसको हम करते थे, है ना, विजिट हाउस एनुअल सर्वे, मतलब इसमें एनुअल सर्वे हुआ करता था, है ना, विजिट हाउस होल्ड मतलब घर के लोगों में जा कर के पता करते थे एक तरीके से। तो इसमें लिख लो भाई हाउस होल्ड एनुअल सर्वे, ओके, एनुअल सर्वे। तो अभी भी ये सर्वे हुआ करता है स्टेट की स्कूल की तरफ से ये सर्वे कराया जाता है स्टेट्स में। तो इसमें हाउस होल्ड एनुअल सर्वे। अब चलिए बात करते हैं पाठ्यक्रम की। ओके, तो पाठ्यक्रम की सबसे बड़ी नीड क्या है? पाठ्यक्रम जो होता है सबसे ज़्यादा किससे प्रभावित होता है? पाठ्यक्रम मतलब कि सिलेबस आपका। ओके, पाठ्यक्रम मतलब कि सिलेबस आपका किससे प्रभावित होता है? तो सिलेबस जो होता है सबसे पहले मैं बता दूं आपको समाज से प्रभावित होता है। और सिलेबस बनाते समय ये ध्यान रखा जाता है कि बदलते समाज की, बदलते समाज की आवश्यकता क्या है, बदलते समाज की आवश्यकता क्या है। देखिए जैसे आज का जो समाज है उसकी सबसे बड़ी आवश्यकता है कि हर हाथ को काम मिले, हर हाथ को क्या मिले, काम मिले। तो <clears throat> तो आजकल जितना भी पाठ्यक्रम डिज़ाइन किया जाना चाहिए और जो डिज़ाइन किया जा रहा है वो किस प्रकार से किया जा रहा है कि लोगों को काम मिल सके। मतलब शिक्षा केवल ए, मतलब मॉरल वैल्यू, नैतिक वैतिक के साथ साथ आजकल ऐसी शिक्षा होनी चाहिए जिससे कि बच्चे के अंदर कुछ स्किल डेवलप हो, पर्टिकुलरली कुछ काम के लिए कौशल डेवलप हो, जिससे अपना वो जीवन यापन भी कर सके। इस तरफ शिक्षा प्रगतिमान है, है ना। सो ये हो गया। तो पाठ्यक्रम में सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है? बदलते समाज की आवश्यकता। अगर आप समाज को छोड़ देंगे तो आपका पाठ्यक्रम जो है इफेक्टिव नहीं बनेगा। चलिए अगली बात करते हैं कि एनसीएफ जो 2005 आया था, national curriculum framework, NCF, okay, NCF कब आया था? 2005 में आया था। याद रखिएगा एनसीएफ कब आया था? 2005 में आया था। आरटी कब का था भाई साहब? आरटी 2009 में आया था। ओके, NEP कब की थी? NEP थी 2020 की। हम्म यस, तो मैं एनसीएफ की बात कर रहा था। एनसीएफ जो था, एनसीएफ क्या के, एनसीएफ का मुख्य उद्देश्य क्या था? एनसीएफ का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो एनसीएफ नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क ने जो मुख्य सुझाव दिए थे वो थे कि कक्षा अधिगम को स्कूल के बाहर से जोड़े। मतलब कक्षा, कक्षा का जो, जो ज्ञान है वो केवल चार दीवारी में बंद होकर के ना रह जाए, बल्कि उसको बाहर भी अप्लाई करें। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। एनसीएफ ने जो सुझाव की थी मुख्य बात वो क्या थी? वो थी कक्षा, ओके, कक्षा अधिगम को, अधिगम को स्कूल के बाहर, स्कूल के <clears throat> बाहर से जोड़ने से, ठीक है ना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात थी कि जो कक्षा में अधिगम बच्चा करता है उसको बाहर, बाहर कैसे जोड़ा जाए। तो एनसीएफ में ये विशेष बात सामने आई थी। अब आइए अगली बात करते हैं NEP national education policy, NEP national education policy 2020 में कुछ और दो चार पॉइंट्स हैं, आइए देख लेते हैं। तो इसमें मेन चीज़ क्या कहा गया है, इसमें जो करिकुलम है, मेन जो इसका जो करिकुलम <clears throat> सॉरी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में मैं दूसरी बात कहना चाह रहा था, करिकुलम तो बाद में आएगा। NEP 2020 में जो बात कही गई है उसमें बात की गई है सबसे ज़्यादा NEP में इस इम्पोर्टेंस दिया गया है कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग पर। ओके, मतलब रोट लर्निंग को, रटंत विद्या को बिल्कुल हटा दिया गया है। ओके, कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग पर बहुत ज़्यादा जोर दिया गया है, ठीक है ना। अब हम बात करते हैं करिकुलम। करिकुलम क्या होता है? देखिए करिकुलम का मतलब सिलेबस नहीं होता, करिकुलम को हिंदी में बोलते हैं पाठ्य चर्चा। पाठ्य चर्चा, देखिए पाठ्य चर्चा में समस्त स्कूल की गतिविधि आ जाती है, इसके अंदर खेल भी आ जाता है, इसके अंदर पढ़ाई भी आ जाती है, इसके अंदर सब कुछ आ जाता है, आपके जो ट्रिप वगैरह होते हैं। तो ये जो आप जो है एक निश्चित उद्देश्य की प्राप्ति के लिए जो साल भर गतिविधियां कराते हो, ये क्या होता है, है ना। तो जितनी भी विषय वस्तु होती हैं तो इसमें एक हिस्सा इसका पाठ्यक्रम हुआ करता है, पाठ्यक्रम की विषय वस्तु होती है और बाकी की गतिविधियां होती हैं, इनका जो समग्र रूप कहलाता है, जो कि विद्यालय को पूरे साल भर एक तरीके से दिशा प्रदान करता है, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम करिकुलम बोलते हैं, ठीक है ना। तो ये हो गई हमारी आज की महत्वपूर्ण बातें जो हमने आपको करनी थी। केवीएस के एग्ज़ाम अभी इस बिल्कुल आने ही वाले हैं, तो उसके लिए अब ये, ये लेक्चर्स आपके लिए इम्पोर्टेंट है। ज़रूर आप बताइएगा कैसा लगा आपको लेक्चर। महत्वपूर्ण समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत बच्चों।